नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Tech U Help में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि paytm के वॉलेट का पैसा अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कैसे करें। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी जो है अपने paytm wallet का पैसा अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं बट आपको नहीं पता है कि किस तरह से जो है paytm का बैलेंस है बैंक अकाउंट में ट्रांसफर किया जाता है, तो आज की इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी देखने को मिल जाएगी। मैं दोस्तों आपको जो है लाइव प्रूफ अपने paytm wallet के पैसे अपने बैंक अकाउंट में लेके दिखाऊंगा। इसमें दोस्तों आपसे जो है कोई भी चार्जेस नहीं लगेगा। जैसे कि अगर आप सौ रुपये ट्रांसफर करते हो तो आपके सौ ही रुपये आपके बैंक अकाउंट में जाएंगे, आपको यहाँ पर कोई भी एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं लगेगा, ना ही आपको कोई यहाँ पर फीस भी कटेगी। तो चलिए दोस्तों किस तरह से जो है बैंक अकाउंट में ट्रांसफर किया जाता है चलिए मैं आपको बता देता हूँ। तो उससे पहले दोस्तों मैं आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल पर पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जो साथ में बेल आइकन वाला बटन है उसको भी प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों हम आपको रोजाना इसी तरह की काम की इंटरेस्टिंग वीडियो लाते रहते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको जो है paytm wallet का पैसा बैंक अकाउंट में लेने के लिए आपको सिंपली अपने paytm को ओपन कर लेना है। paytm को ओपन करने के बाद में यहाँ पर आपको जो है माई paytm का एक ऑप्शन मिलेगा, नीचे आप थोड़ा आएंगे तो यहाँ पर आपको paytm wallet का ऑप्शन मिलेगा। आपको सिंपली यहाँ पर paytm wallet के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप यहाँ पर paytm wallet के ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो नेक्स्ट ऑप्शन आपके सामने यहाँ पर इस तरह से आ जाएगा। ऊपर की साइड में आपको यहाँ पर जो है ट्रांसफर टू बैंक का ऑप्शन दिखाई देगा। आपको सिंपली यहाँ पर ट्रांसफर टू बैंक के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप यहाँ पर ट्रांसफर टू बैंक के ऑप्शन पे क्लिक करोगे उसके बाद में आपको यहाँ पर अमाउंट डालने का ऑप्शन आ जाता है। दोस्तों मेरे वॉलेट में पैसे नहीं है, फिर भी मैं जो है आपको यहाँ पर बता देता हूँ तरीका किस तरह से आप ट्रांसफर कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको जो है अमाउंट डालना है, कितने रुपये आप यहाँ पर ट्रांसफर करना चाहते हो। जैसे कि मैं यहाँ पर सौ रुपये डाल देता हूँ। उसके बाद में प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक करना है। प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको अपना बैंक अकाउंट डालना होगा, जिस भी बैंक अकाउंट में आप यहाँ पर अपना पैसा लेना चाहते हो। उसके बाद में आप अपना यहाँ पर बैंक अकाउंट नंबर डालेंगे, आईएफएससी कोड डालेंगे, अकाउंट होल्डर नेम डालेंगे। उसके बाद में दोबारा से जो है जो भी आपके बैंक अकाउंट में आपका मोबाइल नंबर लिंक होगा आप उस पर जो है एक ओटीपी कोड जाएगा। ओटीपी कोड डालने के बाद में जो तो आपका जो बैंक अकाउंट है इसमें लिंक हो जाएगा। उसके बाद में आपका जो पैसा है, आपके जो paytm wallet का पैसा है वो आप अपने बैंक अकाउंट में ले सकते हैं। ईजिली आपका जो वॉलेट का पैसा है वो आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप जो है अपने paytm wallet का पैसा अपने बैंक अकाउंट में ले सकते हैं। I hope कि आप लोग को वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें और हाँ हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। धन्यवाद।